असूलों पे जहां आंच आए टकराना जरूरी है, जो जिंदा हो तो फिर जिंदा नजर आना जरूरी है। नमस्कार साथियों, आप सभी को जैसा कि विदित है कि यूपी पीसीएस RO/ARO का एग्जाम जो कि आपका री एग्जाम की मांग चल रही थी, एक ही नारा एक ही नाम, री एग्जाम री एग्जाम, फाइनली उसके लिए हमारे आयोग ने यहाँ पर माना, हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा इस चीज की पुष्टि कर दी गई है कि जो समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा थी उसको निरस्त कर दिया गया है। कई हमारे छात्र छात्राओं के अभूतपूर्व यहाँ पर उनके प्रयास रहे इसको कैंसिल करवाने के लिए, वो सभी लोग डंडे खाए, आयोग में बैठे रहे, आयोग में हड़ताल करते रहे। और साथियों ये कहा है कि आगामी छह माह में से पूरा कराने के यहाँ पर आदेश दिए गए हैं कि पुनः इसको कराया जाए, ठीक है। और ये साफ साफ बोल दिया गया है कि परीक्षा की शुचिता से खिलवाड़ करने वाले किसी को भी दशा में बख्शा नहीं जाएगा और इसको सजा दिलाएंगे जो नजीर बनेगी। यानी कि बहुत बड़ा फैसला यूके मोदी योगी आदित्यनाथ का बड़ा फैसला यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। छह माह में दोबारा RO/ARO पे प्रारंभिक परीक्षा करवाने की बात की जा रही है। साथियों एक बात ध्यान रखें, अब आप लोग दोबारा से अपनी तैयारी में डट जाएं। देखिए पेपर ऑब्वियस बात है, आपने पेपर का पैटर्न देख लिया कि किस तरीके का पेपर का पैटर्न है था। अब आपका सवाल सिर्फ इतना है, आपके दिमाग में एक चीज क्लियर होनी चाहिए कि अब आपको मेहनत करने की जरूरत है। जो चीज आपकी पेपर में रह गई थी पहले, अब उसको आपको प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करना है कैसे भी करके, ठीक है। जो टॉपिक्स रह गए थे, जो टॉपिक छूट गए थे, अब इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो एसटीएफ इस प्रकरण की जांच करेगी और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग कर रही है। तो दोबारा से RO/ARO के पेपर के लिए लग जाइएगा और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से मेरे जुड़ सकते हैं, उसमें सभी आपको वीडियो अवेलेबल हैं और 2023 का संपूर्ण करंट अफेयर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। संभावित तिथि में अगर आपको बोलूं तो संभावित जो बोला जा रहा है, अब ये है नहीं, ये संभावित है, एक संभावना है कि 2 जून को आपका एग्जाम माइट भी हो सकता है, संभावना, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक। अब शांति से अपने RO/ARO exam की और अपने यूपी पीसीएस एग्जाम की अच्छे तरीके से तैयारी करें, बहुत सुटेबल तरीके से अब आप मेहनत करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।